हेलो एवरीवन, आप सभी का यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम करेंगे हिंदी की कहानी चालाक लोमड़ी, जो हमें शिक्षा देती है कि हमें कभी भी किसी की बातों में नहीं आना चाहिए, हमेशा अपने मन की बात सुननी चाहिए, अपना दिमाग यूज़ करना चाहिए। किसी की बातों में आते हैं तो हम हमेशा धोखा ही खाते हैं। तो चलो हम कहानी पढ़ते हैं। एक लोमड़ी बहुत भूखी थी। वह भोजन की खोज में इधर उधर घूमने लगी। जब उसे सारे जंगल में भटकने के बाद भी कुछ न मिला तो वह गर्मी और भूख से परेशान होकर एक पेड़ के नीचे बैठ गई। अचानक उसकी नज़र ऊपर गई। वृक्ष पर एक कौवा बैठा हुआ था। उसके मुंह में रोटी का टुकड़ा था। लोमड़ी के मुंह में पानी भर आया। वह कौए से रोटी छीनने का उपाय सोचने लगी। तभी उसने कौए को कहा, क्यों भाई कोया भैया, सुना है तुम गीत बहुत अच्छा गाते हो, क्या मुझे गीत नहीं सुनाओगे? कौवा अपनी प्रशंसा को सुनकर बहुत खुश हुआ। उसने जैसे ही गाने के लिए मुंह खोला, रोटी का टुकड़ा नीचे गिर गया। लोमड़ी ने रोटी का टुकड़ा उठाया और नौ दो ग्यारह हो गई। कौवा पछताने लगा। तो इस कहानी की शिक्षा है, किसी की चापलूसी में नहीं आना चाहिए। तो देखा बच्चों, कौवे ने अपनी प्रशंसा सुनकर लोमड़ी की बातों में आ गया और उसने बिना दिमाग लगाए ही अपना मुंह खोल दिया और क्या हुआ, उसकी रोटी उसके हाथों से छिन गई। तो बच्चों, ऐसे ही जब भी कोई निर्णय लेता हो, निर्णय लेना होता है तो हमेशा अपने दिमाग से सोचो, उसके बाद ही कोई निर्णय लो। किसी की भी बातों में आके कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।